नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मेरे इस वीडियो में, मैं जिसमें आपको बताने वाला हूँ Instagram story से संबंधित कुछ नई ट्रिक्स। चार से पाँच ट्रिक्स होगी दोस्तों। वीडियो का अंत तक देखने पर काफ़ी सारी नई इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूँ अपने फ़ोन का Instagram. तो देखिए Instagram यहाँ पर रहा, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप सभी को पता है कि ये जो कॉर्नर होता है यहाँ पर आपको दिखाई देता है अपना स्टोरी डालने के लिए, तो इसे मैं ओपन करता हूँ। स्टोरी डालने के समय दोस्तों जो पहला जो ट्रिक है वो ये है कि अगर आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो खींचना चाहते हैं, मान के चलिए ये फ़ोटो आप खींच रहे हैं, तो इसी फ़ोटो को आपको डालना होगा। यहाँ पर मल्टीपल इमेजेस नहीं डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप ये जो एरो बना हुआ है इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको मल्टी कैप्चर का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इस पर टैप करते ही यहाँ पर काफ़ी सारी फ़ोटोज़ निकालने का ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप देख सकते हैं ये एक फ़ोटो हो गई। इसके अलावा आप नीचे की तरफ ये यहाँ पर काफ़ी सर्कल में जुड़ते जा रही है इमेजेस, तो यहाँ पर जितनी भी फ़ोटोज़ आप खींचना चाहेंगे देख सकते हैं इस तरीके से वो फ़ोटोज़ फिल आप कर सकते हैं। दोस्तों ये है एक तरीका, अभी मैं इसे डिलीट कर देता हूँ फ़िलहाल। तो अगले ट्रिक के तरफ चलते हैं, जहाँ पर एक आपको ये पता है कि यहाँ पर काफ़ी सारे फ़िल्टर आप लगा सकते हैं। तो आपको क्या आपके फ़ोन में ये वाला फ़िल्टर अवेलेबल है जिसमें आप फ़ोटो का बैकग्राउंड इस तरीके से चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर जो फ़ोन का स्क्रीन है उस पर कोई फ़ोटो लगा सकते हैं अपनी। तो इसे इनेबल करने के लिए करना क्या होता है मैं आपको वो बता देता हूँ। आप इसे स्लाइड कर दीजिए और सबसे लास्ट में अगर आप जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर, तो आपको ब्राउज इफेक्ट्स करने का ऑप्शन दिया जाता है। ये ब्राउज इफेक्ट्स पर जैसे ही आप टैप करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर काफ़ी सारे नए इफेक्ट्स आ जाते हैं और यहाँ पर आपको सिंपली सर्च करना है मॉकअप। ये सर्च करने के बाद आप यहाँ से मॉकअप का कोई भी उठा सकते हैं। जैसे आपको आईना चाहिए तो आईने वाला आप ये उठा लीजिए, या फिर आपको मोबाइल चाहिए ये चाहिए तो ये ले सकते हैं। नीचे और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो आपको फ़ोन अच्छा लग रहा हो उस तरीके का आप यहाँ से निकाल सकते हैं। जैसे ही आप उसे ऐड कर देंगे तो आपके जो ऑप्शंस हैं इसमें ये आ जाएगा और फिर यहाँ से आप डायरेक्टली उसे फ़िल्टर पे लगा सकते हैं, जैसे मेरे पास लगा हुआ है। तो ये दोस्तों दूसरी ट्रिक, थर्ड ट्रिक की तरफ चलते हैं। तो ये ट्रिक जो है काफ़ी मज़ेदार है। सिंपली आपको करना क्या होता है, अपने फ़ोन से कोई भी आप इमेज यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी आप करना चाहते हैं। जैसे ये सिलेक्ट मैंने कर ली। अब आप इमोजी इस पर लगा सकते हैं, वो भी एनिमेटेड इमोजी। लगाने के लिए क्या करना है, सिंपली इस पर टैप करके अगर रखते हैं थोड़ी देर, या फिर आप ये जो ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है लिखने का, ए ए लिखा हुआ है, उस पर टैप करते हैं और यहाँ से आप इमोजी सेलेक्ट करते हैं अपने फ़ोन में। कोई भी एक इमोजी जो आप लगाना चाहते हैं वो इमोजी यहाँ पर लगा दीजिए, बड़ा छोटा जो भी आपको करना है इसे इस प्रकार से कर दीजिए। और उसके बाद सिंपली दोस्तों आपको इस पर सिलेक्ट करने के बाद ऊपर की तरफ ये ऑप्शन दिखाए जाते हैं।
यहाँ पर ये ऑप्शन दिखाया जाता है। ये एनिमेशन का है, आप जो भी फॉन्ट लिखते हैं उसका एनिमेशन यहाँ से दे सकते हैं। तो उसको क्या करना है, आपको उस पर टैप कर देना है। जैसे ही टैप करते हैं इस तरीके से ये एनिमेटेड हो जाते हैं। अब नीचे से जो भी आप फॉन्ट सेलेक्ट करेंगे उनका एनिमेशन अलग-अलग आपको मिलेगा। जैसे देखिए इसका एनिमेशन ये है, इस वाले फॉन्ट के लिए एनिमेशन इस तरीके से हो जाता है, इस वाले फॉन्ट के लिए एनिमेशन कुछ और अलग हो जाता है। देखिए पीछे से लाइट आ रहा है, तो इस तरीके से आप ले सकते हैं। फिलहाल मैं ये रख लेता हूँ। तो ये देखिए बढ़िया सा इमोजी लग रहा है, तो ऐसे आप भी लगा सकते हैं। फिर डिस्कार्ड करते हैं। अगला जो है दोस्तों वो बैकग्राउंड से संबंधित, आप कोई भी फ़ोटो लगाना चाहते हैं और बैकग्राउंड जो है उसको चेंज करना चाहते हैं या एक बड़े किसी भी सॉलिड कलर में रखना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, कोई भी फ़ोटो जैसे आपने चूज़ कर ली, ये फ़ोटो मैं चूज़ कर लेता हूँ और सिंपली आपको ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है दोस्तों। और जैसे ही इसको चूज़ करते हैं उसके बाद आप बस कोई भी कलर जो आपको बैकग्राउंड में रखना है वो सिलेक्ट कर लीजिए और बस उसे टैप करके थोड़ी देर रखेंगे तो इस तरीके से बैकग्राउंड पूरा सेम कलर का हो जाएगा। फिर आप चाहें आ, कोई भी कलर रखना चाहें, अगर आप पिंक रखना चाहते हैं तो इस तरीके से आप रख सकते हैं, अगर आप क्रीम कलर रखना चाहते हैं या ग्रीन रखना चाहते हैं तो इस तरीके से आप रख सकते हैं। बस थोड़ी देर टैप करके होल्ड करना होगा। और लास्ट में आता है दोस्तों वीडियो सेविंग का ऑप्शन। अगर आप कोई ऐसी फ़ोटो बनाते हैं जिस पे आपने सॉन्ग लगाया है, क्योंकि आमतौर पर हमें व्हाट्सएप पर भी डालनी होती है फ़ोटोज़, और उस समय हमारे पास कोई ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं होता कि हम एक फ़ोटो के ऊपर गाना लगाएं, तो ये Instagram story काफ़ी अच्छे से कर सकती है। आप सिंपली इस तरीके से फ़ोटो लीजिए, यहाँ से आप गाने लगा दीजिए। देखिए इस तरीके से कोई भी गाना आप यहाँ से सिलेक्ट करके लगा सकते हैं और इसे
जाने क्यों ये पल।
और बस इसके बाद आपको ये जो डाउनलोड का बटन है दोस्तों इस पर टैप करना है और इसे कर लेना है डाउनलोड। जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे ये जो स्टोरी है सेव हो जाएगी और आपके फाइल मैनेजर में आ जाएगी। फिर उसे आप कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं, चाहे व्हाट्सएप पर चाहे फेसबुक पर, जहाँ पर भी आपको स्टोरी बनानी है। तो ये है दोस्तों कुछ तरीके। अगर आपको ट्रिक्स पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।